हेलो फ्रेंड्स, बीएससी की स्पेशल क्लास में आप सभी लोगों का एक बार फिर से मोस्ट welcome है। My name is Ashish Giri और आज के इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे BSc 3rd year zoology का सेकंड सेमेस्टर है, Biotechnology, immunology, biological tools and techniques and biostatistics. दोस्तों, इस सेमेस्टर से दो चैप्टर्स हम कंप्लीट कर चुके हैं। Recombinant DNA technology जो कि आपका फर्स्ट चैप्टर होता है उसको हमने कंप्लीट कर दिया है। सेकंड चैप्टर आता है आपका एंजाइमोलॉजी ऑफ genetic engineering, जिसके अंदर हम genetic engineering के अंदर यूज होने वाले जो एंजाइम्स हैं, जैसे for example restriction enzyme, polymerase enzyme, DNA ligase enzyme, इन सभी एंजाइम्स को मैं कवर कर चुका हूँ। आप चैनल के अंदर जाएंगे, प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगा, आप वहाँ से इन सभी वीडियोस को देख सकते हैं। आज की इस वीडियो के अंदर हम स्टार्ट करें थर्ड चैप्टर जो कि है cloning vector. तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम cloning vector का ये पार्ट वन है, जिसके अंदर हम डिस्कस करेंगे वेक्टर के बारे में। वेक्टर क्या होते हैं, cloning vector क्या होते हैं या Expression vector क्या होते हैं, इन दोनों में डिफरेंस क्या होता है। दोस्तों, यदि अभी तक आपने हमारा Bio Book Tag application download नहीं किया तो आप डाउनलोड कर सकते हैं, जो कि फ्री एप्लीकेशन है और वहां पर आपको नोट्स मिल जाएंगे। और यदि आपने हमारा Bio Book Tag Telegram channel join नहीं किया है तो आप वहां पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। वहां पर आपको बीएससी या एमएससी के रिगार्डिंग जो भी इन्फॉर्मेशन होता है मैं वहां पर शेयर करता हूं। वहां पर आपको स-, आपके सिलेबस से रिलेटेड या आपके जो नोट्स पीडीएफ होता है मैं वहीं पर ही शेयर करता हूं। चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
चलिए फ्रेंड्स, हेडिंग डाल लीजिए cloning vector. It is also called cloning vehicles. Biotechnology या genetic engineering के अंदर ये एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है और अगर हम एग्जाम पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो इस पर लॉन्ग क्वेश्चन पूछा जा सकता है, cloning vector क्या होते हैं या कितने टाइप्स के होते हैं, या cloning vector को काफ़ी डिटेल में एक्सप्लेन कीजिए। शॉर्ट क्वेश्चन तो डेफिनेटली आपसे पूछा ही जाता है, जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप चाहे बीएससी का एग्जाम दें या एमएससी का एग्जाम दें तो कई बार शॉर्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा जा सकता है Plasmids क्या होते हैं, cosmids क्या होते हैं, या बैक्टीरियोफेज क्या होता है, phasmids क्या होते हैं, Artificial chromosome vector क्या होता है, या Fosmid क्या होता है, या shuttle vector क्या होता है, या Yeast vector क्या होता है, या phasmids क्या होते हैं। मतलब इस तरह से, क्योंकि ये टाइप्स होते हैं cloning vector के, तो शॉर्ट क्वेश्चन में आपसे दो नंबर में इस तरह से भी क्वेश्चंस पूछा जाता है। तो आज की इस वीडियो के अंदर हम cloning vector का ये पार्ट वन है, जिसके अंदर हम इसके बेसिक इंट्रोडक्शन के बारे में बात करेंगे। हम डिस्कस करेंगे कि वेक्टर क्या होता है, हम डिस्कस करेंगे एक अच्छे वेक्टर की क्या प्रॉपर्टीज होनी चाहिए, Expression vector और cloning vector में मेन डिफरेंस क्या होता है। तो थ्योरेटिकली से ज्यादा हम प्रैक्टिकली कोशिश करेंगे इसको अच्छे से समझने की, क्योंकि आपको थ्योरी बुक्स में भी मिल जाएगी, नोट्स के माध्यम से कोई भी आपको प्रोवाइड कर सकता है, लेकिन Biotechnology को अगर आप प्रैक्टिकली जितना ज़्यादा आप कॉन्सेंट्रेट करोगे प्रैक्टिकल पर, वो ज़्यादा आपके लिए बेटर होगा, आप उसको बहुत अच्छे से अंडरस्टैंड कर पाएंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं, डिस्कस करते हैं cloning vector के बारे में। दोस्तों, वेक्टर क्या होता है, राइट? सबसे पहला हमारा टॉपिक ये होगा कि वेक्टर बेसिकली होते क्या है।
तो अगर मैं आपको इसको प्रैक्टिकली समझाने की कोशिश करूं तो पिछला टॉपिक हमने कवर किया था Recombinant DNA technology, जो कि फर्स्ट चैप्टर था, जिसके अंदर मैंने काफ़ी डिटेल में आपको बताया था कि रिकॉम्बिनेंट टेक्नोलॉजी, जो Recombinant DNA technology होती है वो क्या है, उसका प्रोसेस क्या है, उसका मैकेनिज्म क्या है। तो जितने भी स्टूडेंट शुरू से वीडियो देख रहे हैं Biotechnology के, वो आसानी से समझ जाएंगे इस टॉपिक को भी। जैसे फॉर एग्जाम्पल ये हमारा जीन ऑफ इंटरेस्ट है, ये हमारा डिजायर्ड जीन है, ठीक। अब इस डिजायर्ड जीन को हमें किसी होस्ट सेल के अंदर डालना है, हमें इसकी मल्टीपल कॉपीज बनानी है। तो हम कैसे बनाएंगे? हम इसको डायरेक्टली होस्ट सेल के अंदर इंट्रोड्यूस नहीं कर सकते, राइट। तो हमें किसी ऐसे कैरियर की, किसी ऐसी चीज की जरूरत है जो इसके साथ इसको इंटीग्रेट कर जाए और फिर साथ में उसके हम मल्टीपल कॉपीज बना सकें। तो हम जिस चीज की यूज करते हैं उसे हम बोलते हैं वेक्टर, राइट। एक बार मैं फिर से आपको समझाता हूँ। ये हमारा जीन ऑफ इंटरेस्ट है या हमारा जो डिजायर्ड जीन है वो है, राइट। अब इस टारगेट जीन को हम डायरेक्टली होस्ट सेल के अंदर इंट्रोड्यूस नहीं कर पाते, राइट, ताकि हम इसकी मल्टीपल कॉपीज बना सकें या एक्सप्रेशन के लिए, क्योंकि जनरली आपको पता है जो जीन्स होते हैं वो प्रोटीन के फॉर्म में ही वो अपना, अपने आप को एक्सप्रेस करते हैं। जीन क्या है? जीन डीएनए का ही एक छोटा सा पार्ट होता है, एक सेगमेंट होता है जो कि एक तरीके से फंक्शनल होता है, राइट। तो अगर ये जो जीन, जीन ऑफ इंटरेस्ट है, अगर हम इसको डायरेक्टली होस्ट सेल के अंदर डाल रहे हैं तो ये कुछ नहीं काम कर पाएगा। हमें इसको किसी ऐसे चीज के साथ इंटीग्रेट करना पड़ेगा जिसके साथ ये अच्छे से काम भी कर जाए, जिसके साथ ये इंटीग्रेट भी हो जाए और जिसके साथ इसकी मल्टीपल कॉपीज भी बन जाए। तो इसका काम करता है दोस्तों वेक्टर। अब ये वेक्टर हो सकता है, यहाँ पर मैं किसी पर्टिकुलर वेक्टर के बारे में बात नहीं कर रहा हूँ, यहाँ पर ना तो मैं प्लाज्मिड की बात कर रहा हूँ ना मैं cosmids की बात कर रहा हूँ, क्योंकि वेक्टर कई तरह के हो सकते हैं। यहाँ पर आप किसी को भी मान सकते हैं वेक्टर, राइट। जनरली हम लोग Plasmids ही यूज करते हैं। Plasmids क्या होता है? Plasmids बैक्टीरिया के अंदर पाए जाने वाला एक एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल डीएनए होता है। एक तो होता है डीएनए का अपना डीएनए, राइट, एक होता है उसके अंदर एक सर्कुलर डीएनए प्रेजेंट रहता है, उसी को हम बोलते हैं एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल डीएनए, वो इसी को हम Plasmids बोलते हैं, जो कि बैक्टीरिया के अंदर पड़ा रहता है। अगर आप उसको निकाल भी दो बैक्टीरिया के अंदर तो बैक्टीरिया की बॉडी सेल पर कोई भी फर्क नहीं पड़ता, कोई भी इफेक्ट नहीं होता। तो उस, वो जो Plasmids होता है उसके साथ अगर हम इस जीन ऑफ इंटरेस्ट को इंटीग्रेट करें और फिर उसके बाद ये जो नया डीएनए बना, इसको हम बोलते हैं Recombinant DNA. क्यों बोलते हैं इसको Recombinant DNA? क्योंकि ये रिकम्बाइन होकर बना हुआ है, इसके अंदर हमारा जीन ऑफ इंटरेस्ट है, राइट। तो अब ये जो है इसको हम क्या करेंगे, इस Recombinant DNA को होस्ट सेल के अंदर इंटीग्रेट करेंगे तो इसकी मल्टीपल कॉपीज भी बन जाएंगी, ठीक है। अगर हम चा-, अगर हमने यहाँ पर Expression vector यूज किया है तो ये, ये जो जीन ऑफ इंटरेस्ट है ये अपने आप को एक्सप्रेस भी करेगा प्रोटीन्स के फॉर्म में, ठीक है। तो वेक्टर दो तरह के होते हैं, इससे हमें समझ में आता है कि वेक्टर दो तरह के होते हैं। एक बार मैं थोड़ा सा और प्रैक्टिकली आपको समझाता हूँ। जैसे फॉर एग्जाम्पल आप कोई वेक्टर को होस्ट सेल के अंदर इंटीग्रेट करते हैं तो दो पॉसिबिलिटी होती है। जैसे फॉर एग्जाम्पल ये हमारा वेक्टर है, इसके अंदर हमने जीन्स को, जीन ऑफ इंटरेस्ट को इंटीग्रेट कर दिया। अब इसको अगर आप किसी होस्ट सेल के अंदर इंट्रोड्यूस करेंगे किसी होस्ट सेल के अंदर, तो होस्ट सेल में जाने के बाद ये जो रिकॉम्बिनेंट डीएनए बना हुआ है, दो पॉसिबिलिटी है यहाँ पर। पहली पॉसिबिलिटी क्या है, ये जो हमारा टारगेट जीन है इसकी मल्टीपल कॉपीज बन जाए, राइट। ये जो टारगेट जीन है इसके साथ साथ वेक्टर के साथ साथ इसकी भी कई सारी मल्टीपल कॉपीज बन जाए। दूसरी पॉसिबिलिटी क्या है कि ये जो टारगेट जीन है ये अपने आप को एक्सप्रेस करे, ठीक है, यानी अपना जो काम है उसका जो फंक्शन होता है उसको एक्सप्रेस करे, और एक्सप्रेस जनरली ये प्रोटीन के फॉर्म में करता है। सबसे पहले ये क्या करेगा, मैसेंजर आरएनए बनाएगा। इस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, अगर डीएनए से मैसेंजर आरएनए बन रहा है तो उसको हम बोलते हैं ट्रांसक्रिप्शन। और फिर उसके बाद जैसे ही मैसेंजर आरएनए बनेगा उसके चारों तरफ अगर प्रोकैरियोटिक सेल है तो उसके अंदर सेवेंटी एस टाइप के राइबोसोम आकर बाइंड होंगे, अगर यूकैरियोटिक सेल है तो उसमें एटी एस टाइप के राइबोसोम आकर बाइंड करेंगे। और जैसे ही राइबोसोम बाइंड करता है तो ट्रांसलेशन का प्रोसेस स्टार्ट हो जाता है। तो ट्रांसलेशन के प्रोसेस में हम लोग जनरली जानते हैं कि प्रोटीन्स बनते हैं, तो क्या होगा, वो प्रोटीन्स के फॉर्म में अपने आप को एक्सप्रेस करेगा, राइट। इतनी बात आप लोग समझ गए हैं। तो इस प्रकार से मैं कह सकता हूं कि वेक्टर दो तरह के होते हैं। एक तो वेक्टर वो जो कि हमारा जो जीन ऑफ इंटरेस्ट है उसकी मल्टीपल कॉपीज बना सकता है, राइट। दूसरा जो वेक्टर का टाइप है वो है Expression vector, यानी इसकी मदद से हमारा जो जीन ऑफ इंटरेस्ट है वो अपने आप को एक्सप्रेस कर सकता है, एक्सप्रेस इटसेल्फ, किसके अंदर, होस्ट सेल के अंदर, ठीक है। तो सबसे पहले अब यहाँ पर आप लोग डेफिनेशन नोट डाउन कर सकते हैं। आई होप आपको काफी कुछ समझ में आया होगा, और नहीं भी समझ में आया तो डोंट वरी, लेक्चर को देखते रहिए कंटिन्यू, आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। वेक्टर को कैसे आप डिफाइन करेंगे? A vector is a small DNA molecule. पहली बात तो आपको ये समझ लेना चाहिए, भले ही मैं इसको कह रहा हूं कि ये हमारा जीन ऑफ इंटरेस्ट है या डीएनए है, ये भी डीएनए है। बैक्टीरिया के अंदर पाया जाने वाला जो प्लाज्मिड होता है वो भी एक डीएनए है, राइट। ये अलग बात है कि उसको आप बैक्टीरियल सेल से निकाल भी दो तो कोई बहुत ज़्यादा इफेक्ट नहीं होता, क्योंकि बैक्टीरिया के अंदर वो एक्स्ट्रा पड़ा हुआ है। उसका मेन तो डीएनए है, उसके अलावा एक और सर्कुलर डीएनए प्रेजेंट रहता है जिसको बैक्टीरियल सेल से निकाल दो तो कोई बहुत ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है। तो a vector is a small DNA molecule. Vector एक छोटा सा डीएनए का मॉलिक्यूल होता है, कैपेबल ऑफ सेल्फ रेप्लिकेशन। ये जो है खुद से रेप्लिकेट कर पाता है, and use to a carrier. एक तरीके से एक कैरियर की तरह इसका यूज किया जाता है, और फिर डीएनए फ्रेगमेंट इंसर्टेड, जिसके अंदर हम फॉरेन जीन को यहाँ पर इंटीग्रेट कर देते हैं और क्लोनिंग के पर्पज से या एक्सप्रेशन के पर्पज से। So the vector is also called cloning vehicles और क्लोनिंग डीएनए। अच्छा, एक चीज आप इसको cloning vehicles इसलिए बोलते हैं क्योंकि दोस्तों आपने क्या देखा, जैसे ये हमारा जीन ऑफ इंटरेस्ट है, इसको, इसकी हमें मल्टीपल कॉपीज बनानी है या फिर इसे अपने आप को एक्सप्रेस करना है, तो हम लोग किसका यूज कर रहे हैं, वेक्टर का। तो वेक्टर एक तरीके से टैक्सी की तरह काम नहीं कर रहा है। जैसे फॉर एग्जांपल आप लोग कोई पैसेंजर्स होते हैं, वो क्या करते हैं, वो डायरेक्टली टैक्सी में बैठ करके अपने घर तक पहुंचते हैं। तो टैक्सी का काम क्या हुआ, वो उसके घर तक पहुंचा देता है। तो ठीक इसी प्रकार से जो हमारा जीन ऑफ इंटरेस्ट है, इसके लिए वेक्टर भी टैक्सी का काम करता है, ठीक है। अब ये वेक्टर क्या करेगा, इसमें अपने अंदर इंटीग्रेट करके वहां पर इसको छोड़ देगा। तो सिंपली हम क्या देखते हैं मेनली कि एक तरीके से व्हीकल्स की तरह काम कर रहा है, कैरियर की तरह काम कर रहा है, राइट, टैक्सी या टेम्पू की तरह काम कर रहा है।
So a vector is a small DNA molecule capable of self replication and used to a carrier of a DNA fragment inserted into it for cloning. Cloning के पर्पस से या एक्सप्रेशन के पर्पस से। The vector is also called cloning vehicles और क्लोनिंग डीएनए। इसको हम और भी अच्छे तरह से डिफाइन कर सकते हैं। A vector is a substance. आप ये भी कह सकते हैं कि वेक्टर एक सब्सटेंस है, यूजुअली ये पीस ऑफ डीएनए होता है that carries a sequence of DNA, जो कि एक सीक्वेंस ऑफ डीएनए को कैरी करता है और other genetic material and introduce it into new host cell. जैसे हमारा वेक्टर है, ये क्या करता है, यहाँ पर हमारे जीन ऑफ इंटरेस्ट को इसमें इंटीग्रेट करके हम नए होस्ट सेल के अंदर इसको इंट्रोड्यूस कर सकते हैं। अब चाहे वो मल्टीपल कॉपीज बनाना हो या एक्सप्रेशन के लिए। Vector are important component of the genetic engineering process. दोस्तों genetic engineering के प्रोसेस में या मैकेनिज्म में वेक्टर एक इंपॉर्टेंट कंपोनेंट की तरह वर्क करता है। As these form the basis of the transfer of DNA fragments from one cell to another. यानी एक सेल के डीएनए फ्रेगमेंट को आपको दूसरे सेल में डालना है तो वेक्टर की तरह वो काम करता है ये, राइट, एक कैरियर की तरह काम करता है। As this form the basis for the transfer of DNA for fragment from one cell to another, right. So guys, अब हम देखते हैं characters of good DNA vector, यानी एक अच्छे वेक्टर के क्या कैरेक्टर्स होने चाहिए, उसमें कौन-कौन सी प्रॉपर्टीज मौजूद होनी चाहिए, right. A good vector must have the following properties, जिसमें यहाँ पर ये प्रॉपर्टीज मेंशन की गई है। इन प्रॉपर्टीज को आप नोट डाउन करेंगे क्योंकि ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। It should be able to replicate autonomously. ये जो वेक्टर होना चाहिए ये अपने आप रेप्लिकेट करने की इसके अंदर गुण होने चाहिए, एक प्रॉपर्टी होनी चाहिए, राइट। दूसरा, so that it can be generate multiple copies of itself, ताकि ये अपनी एक मल्टीपल कॉपीज बना सके और साथ में along with DNA insert within a single host cell, जो कि इसके अंदर हमने जीन ऑफ इंटरेस्ट ऐड किया है उसकी भी कॉपी बना सके, राइट। यानी कि वेक्टर कैसा होना चाहिए, वेक्टर अपने आप रिप्लिकेट होने वाला होना चाहिए और साथ में it can generate multiple copies, ये अपनी मल्टीपल कॉपीज भी बना सके और साथ में ये जो है जो भी हमने जीन ऑफ इंटरेस्ट उसके अंदर इंटीग्रेट किया है ये उसकी भी मल्टीपल कॉपीज बना सके। दूसरी प्रॉपर्टी क्या है, दूसरा गुण है a vector is suppose to have one origin of replication for DNA replication. DNA replication के लिए वेक्टर के अंदर एक ओआरआई तो प्रेजेंट होने चाहिए, कम से कम एक ओआरआई तो डेफिनेटली इसके अंदर प्रेजेंट होना चाहिए। ओआरआई मतलब ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन, जहां से रेप्लिकेशन प्रोसेस स्टार्ट हो, राइट। तो ताकि ये रेप्लिकेशन का प्रोसेस स्टार्ट कर सके तो इसलिए एक ओआरआई भी इसके अंदर प्रेजेंट होना चाहिए। तीसरी प्रॉपर्टी वेक्टर के अंदर क्या होना चाहिए, A vector should be small in size. Vector जो है वो स्मॉल साइज का होना चाहिए एंड लो मॉलिक्यूलर वेट का होना चाहिए। Ideally it should be less than 10 kilo base pair in size. इसका जो साइज है वो 10 किलो बेस पेयर तक ही होना चाहिए इसका size, right. Because large DNA molecule, क्योंकि जो बड़े डीएनए के मॉलिक्यूल होते हैं वो ब्रोकन एंड टूट जाते हैं ड्यूरिंग प्योरिफिकेशन। जिस समय उनका प्योरिफिकेशन होता है वो टूट जाते हैं। एंड प्रेजेंट डिफिकल्टी, और ये डिफिकल्टी क्रिएट करते हैं during the manipulation required for gene cloning. Number 4 property क्या होनी चाहिए वेक्टर के अंदर, एक अच्छे वेक्टर के अंदर, it should be easily isolated and purified. इसको हम आसानी से आइसोलेट कर सकें, अलग कर सकें और प्योरीफाई कर सकें, ऐसा होना चाहिए vector. It should be easily introduce into host cell. अब ऐसा नहीं है जैसे यहाँ पर फॉर एग्जांपल आपने एक ऐसा वेक्टर ले लिया जो कि इसमें सभी प्रॉपर्टी मौजूद हैं, लेकिन हम उसको होस्ट सेल के अंदर इंट्रोड्यूस नहीं कर पा रहे हैं, तो ऐसा वेक्टर हमें यूज करना चाहिए या ऐसा वेक्टर होना चाहिए जो होस्ट सेल के अंदर आसानी से इंट्रोड्यूस हो जाए, ठीक है। Vector should be afford easy transformation of host cell. Host cell के अंदर वेक्टर जो है वो आसानी से अफोर्ड कर ले, राइट। ताकि अब यहाँ पर एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट है, number 7 point, the vector should contain a suitable marker. Vector के अंदर सस्टेन, uh, सूटेबल मार्कर्स भी होने चाहिए। अब इन मार्कर की मदद से, या सिलेक्टेबल मार्कर भी बोलते हैं इनको, इनका काम क्या होता है, इनसे हम पहचान सकते हैं कि किसके अंदर कौन से ट्रांसफॉर्म सेल है और कौन से नॉन ट्रांसफॉर्मेंट सेल है। जैसे फॉर एग्जांपल, अब हर सेल के अंदर हमारा जीन ऑफ इंटरेस्ट तो ऐड नहीं हो सकता, ठीक है। हमने यहाँ पर कोशिश की है कि सभी के सभी सेल के अंदर जो है हम यहाँ पर ऐड कर दें, लेकिन सभी सेल के अंदर जो हमारा जीन ऑफ इंटरेस्ट या हमारा जो रिकॉम्बिनेंट डीएनए है वो ऐड नहीं हो पाता। तो जिनके अंदर ऐड हो जाता है या जिनके अंदर ऐड नहीं हो पाता, इनमें हम कैसे डिफरेंशिएट कर पाएंगे, कौन सा हमारे काम का है कौन सा काम का नहीं है, या किसके अंदर जीन ऑफ इंटरेस्ट हमारा किस होस्ट के, होस्ट सेल के अंदर पहुंच गया है और किस होस्ट सेल के अंदर हमारा जीन ऑफ इंटरेस्ट नहीं पहुंचा है, इसमें हमें डिफरेंशिएट भी करना पड़ेगा। तो जिन सेल के अंदर जीन ऑफ इंटरेस्ट पहुंच जाता है उसको हम बोलते हैं ट्रांसफॉर्मेंट सेल, और जिनके अंदर नहीं पहुंच पाता उसको हम बोलते हैं नॉन ट्रांसफॉर्मेंट सेल। तो हमें ये डिफरेंशिएट करने के लिए हमें सेलेक्टेबल मार्कर की जरूरत होती है। अब यहाँ पर हम एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जैसे टेट्रासाइक्लिन या एम्फिसिलिन इसका यूज कर सकते हैं इसमें अंदर, ठीक है। ये प्रेजेंट होनी चाहिए वेक्टर के अंदर, इसकी मदद से हम जनरली पता कर लेते हैं। इसके बाद the vector should have unique target site. Vector के पास जो है एक यूनिक टारगेट साइट होना चाहिए फॉर मेनी रेस्ट्रिक्शन एंजाइम, ताकि काफी सारे जो रेस्ट्रिक्शन एंजाइम होते हैं वो आकर के उसको कट कर सकें, क्योंकि हमें वेक्टर के अंदर इंटीग्रेट भी तो कराना है हमारा जीन ऑफ इंटरेस्ट। जैसे फॉर एग्जांपल ये हमारा वेक्टर है और इसके अंदर हमें अपना जीन ऑफ इंटरेस्ट ऐड करना है, तो इसको हमें कट करना पड़ेगा। तो कट करने के लिए कहीं से कट नहीं कर सकते हैं, हमें एक स्पेसिफिक रेस्ट्रिक्शन साइट होनी चाहिए जहां से इसको हम कट्स कर सकें। तो इसमें कई तरह के रेस्ट्रिक्शन एंजाइम के लिए अलग-अलग साइट्स होनी चाहिए, right. The vector should have unique sites for many restriction enzyme. अलग-अलग कई तरह के एंजाइम्स के लिए इसमें रेस्ट्रिक्शन साइट्स होनी चाहिए as possible, so that DNA inserted can be integrated, ताकि जो हमारा फॉरेन डीएनए है वो इसके अंदर इंसर्ट हो सके without disrupting essential function of the vector, right. Without disrupting यानी कि वेक्टर के जो अदर इसेंशियल फंक्शन है उसको बिना डिस्टर्ब किए हुए वो आसानी से इंटीग्रेट हो जाए, राइट। तो इसके अंदर एक रेस्ट्रिक्शन साइट्स होनी चाहिए, एक या एक से अधिक और अलग-अलग रेस्ट्रिक्शन एंजाइम्स के लिए, ठीक है। एंजाइम्स का, एंजाइमोलॉजी का टॉपिक मैं ऑलरेडी कवर कर चुका हूँ, जिसमें मैंने लाइगेज एंजाइम, पॉलीमरेज एंजाइम और रेस्ट्रिक्शन एंजाइम के बारे में काफ़ी डिटेल में पढ़ा है, तो आप उसको भी कवर कर सकते हैं। और भी क्या-क्या प्रॉपर्टीज दोस्तों इसके अंदर मौजूद होनी चाहिए वेक्टर के अंदर। Vector should not be toxic to host cell. पता लगा अपने वेक्टर के अंदर ये सारे की सारी प्रॉपर्टीज मौजूद हैं, लेकिन आपने क्या किया, आपने जैसे ही होस्ट सेल के अंदर उसको इंट्रोड्यूस किया तो वो उसके लिए टॉक्सिक क्रिएट कर गया, मतलब उस होस्ट सेल की डेथ हो गई। तो वेक्टर जो है वो होस्ट सेल के लिए टॉक्सिक नहीं होना चाहिए, right. It should be capable of inserting a large segment of DNA. हम, हमारा जो जीन ऑफ इंटरेस्ट है वो लार्ज हो सकता है, तो ये इतनी कैपेबिलिटी उसके अंदर होनी चाहिए कि उस लार्ज सेगमेंट को भी ये अडॉप्ट कर ले, उसको हम इसके साथ इंटीग्रेट कर पाएं। It should be possess multiple cloning site. इसके पास एक मल्टीपल क्लोनिंग साइट होनी चाहिए वेक्टर के अंदर। तो फाइनली गाइज हमने क्या देखा कि वेक्टर मतलब हमें ऐसा होना चाहिए जिसके अंदर ये सभी की सभी प्रॉपर्टीज मौजूद होनी चाहिए, तभी हमारा एक्सप्रेशन का काम और जो हमारा जीन ऑफ इंटरेस्ट है उसकी मल्टीपल कॉपीज बनाना हो या उसका एक्सप्रेशन शो करना हो, ये तभी पॉसिबल हो पाता है जब उसके अंदर ये सारी प्रॉपर्टीज मौजूद हो, ताकि हम आसानी से फाइनली लास्ट तक आइसोलेट कर सकें, सेल को ब्रस्ट करके वो सारी प्रोटीन्स आइसोलेट कर सकें, या अपने जो हमारा मल्टीपल जो हमारा जीन की कॉपीज बनी है हमारे डिजायर्ड जीन की, उसको हम आइसोलेट कर सकें। तो ये सारी प्रॉपर्टीज जब तक उसमें मौजूद नहीं होगी तब तक हमारा जो जेनेटिक, ये जो हमारा काम है gene cloning का, वो कंप्लीट नहीं हो पाएगा, ठीक है। तो अभी आप इसको फटाफट नोट कीजिए।
तो मेरे प्यारे दोस्तों, थोड़ी देर और अपनी एनर्जी को बूस्ट करके रखें, क्योंकि हम पढ़ने वाले हैं cloning vector और Expression vector के बारे में। इन दोनों में डिफरेंस क्या है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। आपको पता होना चाहिए कि cloning vector और Expression vector में मेन डिफरेंस क्या होता है। दोस्तों, इसके ऊपर ये जो Expression vector होता है, इस पर दो नंबर में शॉर्ट क्वेश्चन में एमएससी और बीएससी के एग्जाम पेपर में पूछा जाता है। आइए समझते हैं cloning vector और Expression vector क्या होते हैं। पहली बात, इनमें सिमिलरिटी अगर देखा जाए तो ये दोनों के दोनों क्या है, वेक्टर, राइट। वेक्टर अभी जस्ट हमने पढ़ा, तो ये दोनों के दोनों वेक्टर हैं, लेकिन यूजेस के बेस पर इन्हें अलग-अलग कर दिया गया। ये जो cloning vector होता है, इसका यूज होता है क्लोन बनाने में, मल्टीपल कॉपीज बनाने में। किसकी मल्टीपल कॉपीज बनाने में? जो आपने जीन ऑफ इंटरेस्ट, जो आपने टारगेट जीन
क्लोन वेक्टर के अंदर, ये जो cloning vector होता है उसके अंदर इंटीग्रेट किया है उसका मल्टीपल कॉपीज बनाने के लिए। जैसे फॉर एग्जांपल मैंने आपको कहा कि हमारे पास एक जीन ऑफ इंटरेस्ट है और हम उस जीन ऑफ इंटरेस्ट की मल्टीपल कॉपीज बनाना चाहते हैं, तो हम क्या करेंगे, cloning vector का यूज़ करेंगे। जो भी वेक्टर होगा उसको हम रेस्ट्रिक्शन एंजाइम की मदद से कट करेंगे। कहाँ पर कट करेंगे, जो रेस्ट्रिक्शन साइट होगी मौजूद वहाँ पर उसको हम कट करेंगे। कट करने के बाद अपना जीन ऑफ इंटरेस्ट उसके अंदर ऐड कर देंगे, यानी इंटीग्रेट कर देंगे और लाइगेज एंजाइम की मदद से उसको बाइंड कर देंगे। अब उसको जैसे ही हम किसी होस्ट सेल के अंदर इंट्रोड्यूस करेंगे तो वो मल्टीप्लाई हो जाएगा। अब जब वो मल्टीप्लाई हो जाएगा वेक्टर, तो साथ में हमारा जीन ऑफ इंटरेस्ट भी मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो कई सारी मल्टीपल कॉपीज बन जाती हैं। तो जब आपको अपने जीन ऑफ इंटरेस्ट की मल्टीपल कॉपीज चाहिए तब आप यूज़ करेंगे cloning vector. और जब आप जो आपका जीन ऑफ इंटरेस्ट है उसकी फंक्शनैलिटी जानना है, कोई अननोन जीन है जिसके बारे में आप जानते ही नहीं कि इसका क्या फंक्शन है, राइट, तो अब उस अननोन जीन के बारे में आप जानना है कि इसका क्या फंक्शन है, किस तरह के प्रोटीन्स को बनाता है, तो आप क्या करेंगे, आप एक एक्सप्रेशन वेक्टर का यूज करेंगे। Expression vector जनरली करता क्या है, इसका मेन काम होता है जो भी आपने जीन ऑफ इंटरेस्ट उसके अंदर इंटीग्रेट किया है ये उसकी फंक्शनैलिटी को दर्शाता है कि भाई इसका क्या काम है, राइट। वो क्या करेगा, वो जैसे ही होस्ट सेल के अंदर जब आप इसको इंट्रोड्यूस करोगे तो वो अपनी प्रोटीन्स के फॉर्म में अपने आप को एक्सप्रेस करेगा, वो उसी तरह की प्रोटीन्स को बनाता है। यही मेन डिफरेंस है। इसका काम है एक्सप्रेशन और इसका काम है क्लोनिंग। जैसे एक बार फिर से अब मैं आपको रिपीट करके समझाता हूं ताकि अच्छे से समझ में आ जाए। देखिए, वेक्टर जो होता है जब वो लाइगेट हो जाता है, I mean recombinant DNA जब बन जाता है, हमारा जीन ऑफ इंटरेस्ट उसमें ऐड हो जाएगा वेक्टर के अंदर, तो दो काम है, एक क्लोनिंग एक एक्सप्रेशन। तो क्लोनिंग वाले में सिस्टम क्या होता है कि इसमें आपकी मल्टीपल कॉपीज बन जाती हैं आपके डीएनए की, और एक्सप्रेशन वेक्टर में क्या करता है, एक्सप्रेशन वेक्टर में वो जनरली सबसे पहले मैसेंजर आरएनए बनाता है। जब डीएनए से मैसेंजर आरएनए बनता है तो उसको कहते हैं हम ट्रांसक्रिप्शन। और जब मैसेंजर आरएनए से राइबोसोम आ जाएंगे, ठीक है, राइबोसोम आकर के उसके बाइंड हो जाएंगे, बाइंड होने के बाद वहाँ पर ट्रांसलेशन का प्रोसेस स्टार्ट हो जाता है। तो ट्रांसलेशन के प्रोसेस में प्रोटीन्स का फॉर्मेशन होता है, तो वो जो प्रोटीन बना वो एक्सप्रेस हो जाएगा, सिंपली वो प्रोडक्ट बन गया, वो यील्ड बन गया जिसके लिए हमने अपने जीन ऑफ इंटरेस्ट को आइसोलेट किया था, इंटीग्रेट किया था। अब उस प्रोटीन्स को हम आइसोलेट कर लेते हैं, हम सेल को भ्रष्ट करके सारा प्रोटीन इकट्ठा कर लेते हैं और उसका यूज़ करते हैं सिंपली। तो देखा आपने कि किस तरह से एक्सप्रेशन वेक्टर और cloning vector का यूज़ किया जाता है। ये जो दोस्तों एक्सप्रेशन वेक्टर है इसके बारे में थोड़ा और भी मैं डिस्कस करूंगा। सबसे पहले आप डेफिनेशन नोट कर लीजिए cloning vector की। cloning vector की एक छोटी सी सिंपल डेफिनेशन है, vector that used only for propagation और cloning of DNA insert inside. जो भी आपने जीन ऑफ इंटरेस्ट इस cloning vector के अंदर इंसर्ट किया है, ठीक है, आपने रेस्ट्रिक्शन एंजाइम की वजह से काट के जो लाइगेट कर दिया है और साथ में पूरी तरह से जो रिकॉम्बिनेंट डीएनए आपने तैयार कर दिया है, उसका अगर आप क्लोनिंग करना चाहते हैं यानी उसकी मल्टीपल कॉपीज बनाना चाहते हैं तो वही है cloning vector का काम। दूसरा एक्सप्रेशन वेक्टर।
A vector is termed expression vector, यानी एक्सप्रेशन वेक्टर टर्म कब यूज होता है? When it is used to express the DNA insert producing. जो भी आपने डीएनए उसके अंदर जीन ऑफ इंटरेस्ट इंसर्ट किया है उसका आप जानना चाहते हैं क्या फंक्शन है, वो क्या प्रोड्यूस करता है, किस तरह की स्पेसिफाइड प्रोटीन को वो एक्सप्रेस करता है या प्रोड्यूस करता है, उसी के बेस पर अगर आप जानना चाहते हैं उसके बारे में तो वही काम होता है एक्सप्रेशन वेक्टर का। तो इस तरह के वेक्टर में कुछ चीज़ें होनी चाहिए, इसमें भी कुछ इंपॉर्टेंट फीचर्स होने चाहिए, जैसे such vector contain the regulatory sequence such as promoters, operators, ribosomal binding site, यानी कुछ रिक्वायरमेंट होती है एक्सप्रेशन वेक्टर की। प्रोमोटर्स क्या होता है? बेसिकली जो प्रोमोटर होता है वो ट्रांसक्रिप्शन स्टार्ट साइट होती है, जहां से ट्रांसक्रिप्शन स्टार्ट होता है, राइट। हमें डीएनए से आरएनए भी तो बनाना है, अपना मैसेंजर आरएनए बनाएंगे तभी तो प्रोटीन बनेगा, राइबोसोम आकर के बाइंड करेगा, राइट। दूसरा उसमें टर्मिनेटर साइट भी होनी चाहिए। टर्मिनेटर साइट क्या काम करती है? ये स्टॉप करती है, क्योंकि कोई चीज़ अगर आपने शुरुआत तो कर दिया लेकिन उसे बंद भी तो करना है, तो स्टॉप करने के लिए टर्मिनेटर साइट भी होती है, ठीक है। ट्रांसक्रिप्शन के प्रोसेस टर्मिनेट हो जाए जहाँ से। राइबोसोम बाइंडिंग साइट भी होती है जहाँ पर राइबोसोम आकर बाइंड होता है और ट्रांसलेशन का प्रोसेस स्टार्ट हो जाता है, हमारा प्रोटीन बनना स्टार्ट हो जाता है। इसमें ओआरआई भी होना चाहिए, ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन, राइट, जहाँ से रेप्लिकेशन स्टार्ट हो सके। सिलेक्टेबल मार्कर्स होने चाहिए ताकि दो जो ट्रांसफॉर्मेंट सेल है और नॉन ट्रांसफॉर्मेंट सेल है हम उसको पहचान सकें, राइट। ट्रांसफॉर्मेंट सेल किसे बोलेंगे? जिसके अंदर हमारा जीन ऑफ इंटरेस्ट जो हमारा रिकॉम्बिनेंट डीएनए है जिस होस्ट सेल के अंदर चला गया और जिसके अंदर नहीं गया, तो इन दोनों में हमें डिफरेंस भी तो बना, पता होना चाहिए। तो डिफरेंस पता करने के लिए हम इसमें सेलेक्टेबल मार्कर यूज़ करते हैं। तो जनरली हम क्या यूज़ करते हैं? एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस साइट्स होती हैं, उसमें हम टेट्रासाइक्लिन या एम्फिसिलिन ये सब उसके अंदर इंटीग्रेट होता है, जिससे हम पता लगा लेते हैं, राइट। वो मैंने ऑलरेडी बताया हुआ है आपको, आप लोग अच्छी तरह से समझ जाएंगे। एमसीएस मल्टीपल क्लोनिंग साइट्स होनी चाहिए, राइट। एक्सप्रेशन वेक्टर में मल्टीपल क्लोनिंग साइट्स भी होनी चाहिए, ट्रांसलेशनल इनिशिएशन रीजन भी होना चाहिए। मतलब कुछ फॉर्मेलिटीज़ हैं जो होनी ही चाहिए, जिस तभी ये सारा काम ये अपना अच्छे से प्रॉपर तरीके से काम कर पाएगा। तो देखा आपने cloning vector और एक्सप्रेशन वेक्टर के बारे में। अब हम देखते हैं लिस्ट ऑफ वेक्टर, जिसके बारे में वन बाय वन मैं काफ़ी डिटेल में वीडियोस लेक्चर अपलोड करूंगा। जैसे प्लाज्मिड, ये वेक्टर के टाइप्स बोल कह सकते हैं आप, या आप कह सकते हैं कि एक लिस्ट बनी हुई है। प्लाज्मिड है, cosmid है, phasmid है, इसे हम फाज्मिड बोलते हैं, ये Fosmid vectors है, ये Yeast vector है, ये बैक्टीरियोफेज, ये सभी के सभी क्या है, वेक्टर हैं, जिनका हम यूज एज ए वेक्टर की तरह कर सकते हैं। Phasmids, artificial chromosome vectors, shuttle vector, yeast artificial chromosomal vector, chromosome vector, तो ये सब के सब वेक्टर की तरह कर, कुछ आर्टिफिशियल यानी कि हमने खुद से बनाए हुए हैं, ठीक है दोस्तों। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको कोई भी डाउट, कोई भी क्वेरी हो तो आप कमेंट में मेंशन कर सकते हैं। आपका अगर चाहिए, अगर कोई और टॉपिक है तो आप उसे कमेंट में बता सकते हैं। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें अगर आपको इसी तरह की और भी वीडियोस चाहिए तो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, टाटा।